दोस्तों, सब्सक्राइब बटन को दबा दें और घंटे की आकार के बेल घंटी को भी दबा दें ताकि हमारे नए वीडियो आपको लगातार मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, dharam rahasya चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज बात करेंगे माँ भगवती की सबसे बड़ी पुस्तक श्री दुर्गा सप्तशती के बारे में। ये एक ऐसी पुस्तक है जिसके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है। कहते हैं तंत्र शास्त्र में सबसे बड़ा जो ग्रंथ माना जाता है वो माँ भगवती का यही श्री दुर्गा सप्तशती है। और क्योंकि माँ भगवती का जो परमोच्च रूप है जिससे समस्त ब्रह्मांड का संचालन किया जाता है, करोड़ों की संख्या में ब्रह्मांडों की स्थितियां हैं, बहुत सारे ग्रह नक्षत्र तारे हैं और एक ब्रह्मांड नहीं है, बहुत सारे ब्रह्मांड हैं। उन सब की एकमात्र नियंता कर्ता और सबका जीवन पालन पोषण मृत्यु और फिर जीवन देने वाली जो भगवती माता हैं, उनकी साधना और उपासना के लिए ऋषि मुनियों ने जिस पुस्तक की रचना की उसको हम श्री दुर्गा सप्तशती के नाम से जानते हैं। छोटी मोटी तांत्रिक सिद्धियां, यक्षिणी, भैरवी, देवियां और बहुत सारी शक्तियां, ये समस्त शक्तियां उस पराशक्ति के अधीन मानी जाती हैं। सारे ब्रह्मांड की सारी शक्तियां इनके अधीन होती हैं। यहाँ तक कि इनकी ही कृपा से भगवान शिव, भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी स्वयं कार्य करते हैं। इसीलिए इनको सर्वोच्च शक्ति माना जाता है। इनकी उपासना से संबंधित बहुत सारे ग्रंथ बनाने की कोशिश की गई और ऋषि मुनियों ने दुर्गा सप्तशती के रूप में एक महान ग्रंथ की रचना की, जो मार्कंडेय ऋषि जी थे और जिन्होंने भगवान शिव जी की कृपा के कारण से ही अपने मृत्यु को टाल लिया था। इसी कारण से वो भगवान शिव की ही कृपा की वजह से उन्होंने इस महान ग्रंथ की रचना की। इससे जुड़ी हुई कुछ गोपनीय कथाएं हैं और कई सारी किंवदंतियां हैं। तो आज एक साधक हैं जिन्होंने इनके संबंध में, माँ के संबंध में कुछ अपनी विचार रखने की कोशिश की है और माँ की एक अनसुनी कहानी जो है उन्होंने सुनाने की कोशिश की है। तो आइए चलिए जानते हैं और पढ़ते हैं इनके पत्र को और जानने की कोशिश करते हैं कि माँ भगवती की श्री दुर्गा सप्तशती से जुड़ी हुई ये कहानी कौन सी है और यह हमारे दर्शकों के लिए कितने फायदेमंद हो सकती है और कितनी अधिक महत्वशाली है। मैं रुद्रेश बंधारा अपने ज्ञान एवं चर्चा निवारण विचारण सिर्फ जन्म रह dharam rahasya youtube channel को ही मैं जो है भेज रहा हूँ।
किसी अन्य व्यक्ति को नहीं, मैं अपने परम पूज्य गुरुजी श्री सूरज प्रताप जी गुरु महाराज को दिनांक 9 सितंबर 2019 की रात्रि आठ बज के पचपन मिनट पर इसे भेज रहा हूँ। मैं ये प्रमाणित करता हूँ कि अपना ज्ञान और समस्त अनुभव पहले कहीं भी और किसी भी अन्य प्लेटफॉर्म पर प्रकाशित नहीं किया है। यदि इस वीडियो में दिखाई गई इस्तेमाल की हुई सामग्री का कोई उपयोग करता है तो वो कानूनी अपराध होगा और इस पर दंड भी किया जा सकता है और इस पर कार्यवाही की जा सकती है। dharam rahasya के सभी दर्शकों एवं गुरु जी को मेरा प्रणाम। मैं यहाँ श्री दुर्गा सप्तशती की एक अनसुनी कहानी आप सबको बताना चाहता हूँ, जो आपने पहले कहीं भी नहीं सुनी होगी। यह एक दंत कथा है, इसे आप मनोरंजन के तौर पर लें और साथ ही साथ ज्ञान भी प्राप्त करें। ये बात है 1500 से लेकर 2000 साल पहले की। तब हमारा भारत देश किसी बाहरी आक्रमण से, से जो है प्रभावित नहीं हुआ था, यानी उस वक्त कोई भी ऐसा आक्रमण नहीं हुआ था देश के ऊपर। इसी कारण हमारी जो संस्कृति थी वो पूरी तरह से सुरक्षित थी। तब माना जाता था कि उस समय श्री दुर्गा सप्तशती को भी बांधा नहीं गया था। सप्त ऋषियों के द्वारा यह बात आप मान सकते हैं कि मध्य भारत के थोड़े ऊपर के विस्तार यानी उत्तर प्रदेश से एक झारखंड नाम की जगह जहां थी, आज जो झारखंड के नाम से राज्य जाना जाता है, यह वहीं की बात है। वहां पर एक ब्राह्मण रहा करता था। वह सामान्य जिंदगी जी रहा था, मगर वह धीरे धीरे गरीब होता चला जा रहा था। उसकी आर्थिक स्थिति अन्य स्थिति धीरे धीरे करके खराब होने लग गई थी। उसके घर भी तभी उसे वेदों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए गुरु प्राप्त हुआ और उन्होंने उसको विद्याएं शिक्षाएं वगैरह दी। उनके ज्ञान को प्राप्त करने के सोचा कि क्यों ना मैं दुर्गा सप्तशती का पाठ करूं, और उसने यहाँ चार से सात महीने तक रहकर, जो कि गुरु का उनके आश्रम था, श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ किया। मगर उसे कोई अपने में कोई भी स्थिति जो है उसमें बदलाव महसूस नहीं हुआ। वह इसी प्रकार मतलब चार से सात महीने तक लगातार श्री दुर्गा सप्तशती का प्रतिदिन पाठ करता रहा, लेकिन उसके बावजूद भी उसके अंदर कोई भी बदलाव या कोई भी अंतर उसे महसूस नहीं हुआ। तो उसने ये सोचा कि अगर मेरी आर्थिक स्थिति इसी प्रकार बनी रहेगी तो किस प्रकार से चलेगा। वो ये सब सोचते सोचते उसके मन में वहां से संबंधित जुड़ी हुई कुछ बातें और ज्ञान जो प्राप्त हुआ, उसके आधार पे उसने एक जगह जाने के बारे में सोचा। उसने सुना था कि झारखंड बिहार क्षेत्र में जो आदिवासी लोग होते हैं वो वहाँ बहुत ही अच्छी स्थानिक विद्या को या विधि को जानते हैं। स्थानिक विधि यानी कि उस स्थान के रहने वाले लोगों की विशेष तरह की तांत्रिक शक्ति संबंधित विद्याएं, और वह इस काले जादू की विधि में बहुत ही ज़्यादा वहाँ के लोग पारंगत हैं। इसी वजह से उसने सोचा कि क्यों ना आप जाकर के चेक किया जाए और इस ज्ञान को प्राप्त किया जाए, शायद इससे मेरी आर्थिक स्थिति भी सुधर जाए और इस काले जादू को सीख करके मैं अपने आप को और मजबूत कर पाऊंगा। यही विचार उनके मन में रहा और इसी विचार के कारण उन्होंने उस क्षेत्र की तरफ प्रस्थान किया, यानी उस ओर चलते चले गए। कहते हैं क्योंकि वह विस्तार मुख्य क्षेत्र के करीब होने के कारण वह तंत्र का एक जमाने में गढ़ हुआ करता था। वहाँ पे तंत्र वगैरह और इस तरह की चीज़ों का बहुत ही ज़्यादा प्रभाव हुआ करता था। बहुत ही तरह के गोपनीय तरीके के वहाँ पे गूढ़ तंत्र मंत्र पिए जाते थे। उसने जंगलों की तरफ प्रस्थान किया और धीरे धीरे करके एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां पर उनकी मुलाकात एक आदिवासी कबीले से हुई और उस आदिवासी कबीले का जो सरदार था उससे जा कर के वो मिले। उसको उन्होंने सारी बात बताई और इस संबंध में जानने की कोशिश की। उसी कबीले के जो सरदार थे उसने उसको एक तांत्रिक से मिलाया जो कहते हैं कि उस विद्या में बहुत ही ज़्यादा निपुण था और ऐसी कोई भी काली विद्या या काली शक्ति नहीं थी जिसको उसने सिद्ध ना किया। वह अधिकृत डाकिया और अपने जमाने का एक शक्तिशाली तांत्रिक हुआ करता था, यानी कि वो जो था बहुत ही ज़्यादा इस मामले में मजबूत था और भिन्न भिन्न प्रकार की डाकनी शक्तियाँ जितनी होती हैं जो ब्रह्मांड में विचरण करती हैं उन सब का भी उस पर अधिकार था। तो फिर उसने अपने गोपनीय तंत्र और शक्ति को जब इस प्रकार से बखान किया तो ब्राह्मण ने भी कहा कि हाँ, मैं आपसे यह चीज़ें जानना और समझना चाहता हूँ, तो आप मुझे यह सब चीज़ें प्रत्यक्ष करके दिखाइए, यानी कि यानी कि सारी की सारी विद्या जो है आपकी उसको आप प्रत्यक्ष रूप से मुझे दिखा दीजिए। तो कहते हैं फिर तांत्रिक ने एक दिन अमावस्या की रात को चुना और फिर उसने अपने सामने ही ब्राह्मण को बैठा लिया और अपनी उन काली शक्तियों का उसने आवाहन करना शुरू कर दिया। मगर हुआ कुछ यूं कि शमशान में बैठकर ब्राह्मण के सामने जब उसने अपनी शक्तियों को प्रकट करना चाहा तो कोई शक्ति उसके पास आने को तैयार ही नहीं थी। जो पाताल की भयंकर से भयंकर और भीषण शक्तियां उसके मन के विचार मात्र से प्रकट हो जाती थी, यानी वो सिर्फ मन में सोच भर ले, उसके सोचने मात्र से वहां पर भिन्न भिन्न प्रकार की तांत्रिक और भयंकर जो पाताल में निवास करने वाली शक्तियां हैं वो उसके पास आ जाया करती थीं।
उनके आवाहन का मंत्र जाप करने तक की भी आवश्यकता नहीं पड़ती थी, लेकिन आज आवाहन मंत्र जपने के बावजूद भी वह नहीं आ रही थी। उसने अपनी शक्तियों को आह्वान करके फिर से पूछा कि आखिर तुम सब क्यों नहीं आ रही हो? आखिर मुझसे क्या भूल हो गई है? किस कारण से हे शक्तियों तुम प्रकट नहीं हो रही हो? तभी आसमान में से आकाशवाणी के रूप में वहां पर जितनी भी शक्तियां मौजूद थी, उनने सिद्धियों ने कहा कि साधक, आप जिस व्यक्ति के सामने बैठे हुए हैं वह व्यक्ति श्री दुर्गा सप्तशती का साधक या उपासना कर चुका है, उनका उपासक वो रह चुका है, जिसके कारण हम आपके पास इस व्यक्ति के सामने आ भी नहीं सकते हैं। इसके पास इतनी अधिक शक्तियां हैं कि अगर हम इसके सामने खड़े भी हो जाएं तो हम पल भर में ही नष्ट हो जाएंगे। यह बात सुनकर कुछ आदिवासी तांत्रिकों ने कहा कि ब्राह्मण, आप अपनी श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ पढ़ें और कुछ और साधना करने की आपको जरूरत है ही नहीं। फिर उस ब्राह्मण ने सोचा कि जो देना होगा वह शक्ति ही देगी, अन्यथा कोई नहीं ले पाएगी। और वह कहते हैं सप्तशती का ही पाठ करते रहे और उसी दुर्गा सप्तशती का पाठ करते करते अंततोगत्वा उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो गई। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर समझ में आया है कि कैसे दुर्गा सप्तशती के पाठ मात्र से व्यक्ति के ऊपर भयंकर से भयंकर तंत्र शक्ति भी कोई असर नहीं करी और केवल एक सप्तशती के पाठ मात्र से पूर्ण मोक्ष की प्राप्ति एक ब्राह्मण को हो गई। गुरुजी, कृपया आप इस कहानी पर अपनी विषय पर टिप्पणी और विचार जरूर कीजिए। मुझे मेरा एक सवाल है जो कि काली रक्षा घेरा मंत्र में दिया है, मैंने उसकी विधि विधान से करके उसे सिद्ध कर लिया, तो गुरुजी उसका इस्तेमाल शरीर कीलन और आसन कीलन में कैसे उपयोग करूं? तो जो भी विधि विधान होता है वो उसी तरह से लगभग किया जाता है और मंत्रों को जप करके उसके बाद में उसके प्रयोग को जो किया जाता है, मतलब सारी विद्याएं लगभग एक ही जैसे ही की जाती हैं। जैसे यहाँ पर आप चाहे माँ काली का हो या भैरव जी का हो या किसी का भी हो, उसका जो है उपयोग कैसे करना है वो ठीक एक ही तरीका उसका होता है। तो यहाँ पर मैं वीडियो में तो आपको नहीं बता सकता हूँ, आपको मैं अलग से बता दूंगा। इसके अलावा आपने कहा है कि जब आप ओम मंत्र का उच्चारण करते हैं तो आपने महसूस किया कि पंच तत्वों अपने हिसाब से कंट्रोल होने की ऐसी स्थिति समझ में आती है, यानी कि पंच तत्वों का जो है, क्योंकि आपने पंच तत्वों के ऊपर ध्यान लगाया। ओम मंत्र जो है परमात्मा का मंत्र माना जाता है और जब हम लोग ध्यान लगाते हैं तो जिन भी चीज़ों पे ध्यान लगाते हैं उन सब पे स्पंदन या उस शक्ति का प्रभाव पड़ता ही पड़ता है, इसलिए आपको ऐसा अनुभव हो रहा है और इसमें आपको धीरे धीरे करके आगे बढ़ना होगा, तभी आप इन चीज़ों पे धीरे धीरे अपना है सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं और उन तत्वों की जो अभी प्रारंभिक स्तर पे जो महसूस किया उससे बहुत ऊंचे स्तर पे जा सकते हैं। You can show name but not show my email. तो आपका जो है मैंने नाम तो बता दिया है, लेकिन आपका ईमेल आईडी शो नहीं किया है जैसा कि आपने कहा था। तो ये देखिए इस प्रकार से दुर्गा सप्तशती का ये अनुभव है और इससे देखिए कितना सब कुछ आप सीखने को आपको मिला है कि तांत्रिक ग्रंथों में सबसे उत्तम और मोक्ष देने वाला जो तांत्रिक ग्रंथ है और सबसे बड़ा ग्रंथ अगर तांत्रिक ग्रंथों में माना जाए और कहा जाए तो वो श्री दुर्गा सप्तशती ही है। इस पर संबंधित मेरी पुस्तक भी आ रही है, आप लोग उसे जरूर लीजिए और वो दोनों ही रूपों में धीरे धीरे करके उपलब्ध होगी। और सबसे बड़ी बात है कि उसमें मैंने पराशक्ति जो दर्शन है, मंत्र योग है, उसको भी डाला है ताकि आप लोग उस महान रहस्य को भी समझ सकें कि किस प्रकार के जो ब्रह्मांड के गोपनीय रहस्य हैं वो क्या हैं और माँ भगवती उसके बारे में क्या कहती हैं। तो इसलिए अगर वो पुस्तक जब भी आए तो जिन लोगों ने खासतौर से दीक्षा ली हुई है वो लोग अवश्य खरीदें, क्योंकि सारा ज्ञान इसी बात पर आधारित है जो मैंने आपको नहीं बताया, वो पुस्तक के माध्यम से बता सकता हूँ, क्योंकि हर एक चीज़ को छुपाना पड़ता है, यही माया है ईश्वर की। और कुछ चीज़ों को जो है स्पष्ट रूप से बताया जा सकता है, लेकिन अपने द्वारा नहीं, किसी और माध्यम के द्वारा, क्योंकि गुरु का यही कर्तव्य होता है। तो यहाँ पर मैं किताब के माध्यम से ही उस रहस्य को बता रहा हूँ और आपको पूरा ज्ञान उस चीज़ का दूंगा। तो आप उस पुस्तक को भी अवश्य ही खरीदें और माँ भगवती की इस पुस्तक का अवश्य ही अवश्य अध्ययन करें, इसका जाप करें और जीवन को सुखमय बनाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।